Welcome to new lesson. So इससे पहले कि हम यूट्यूब ads बनाना सीखें, पहले मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा कुछ यूट्यूब ads की स्ट्रेटजीज जो कि आप इंप्लीमेंट कर सकते हो अपने बिजनेस के लिए। सो चलिए इन स्ट्रेटजीज के बारे में बात करते हैं। सो नंबर वन स्ट्रेटजी जो है वो है यूजिंग कस्टम सर्च इंटेंट। ये बहुत ही जानदार स्ट्रेटजी है, मैंने खुद इसको बहुत यूज किया हुआ है। अब इस स्ट्रेटजी में देखो होता क्या है कि पहले हम एक ऑडियंस बनाते हैं, ठीक है। वो ऑडियंस होती है उन लोगों की जो कि गूगल पे जो कि गूगल पे कीवर्ड्स सर्च कर रहे हैं, राइट। फॉर एग्जाम्पल हमने एक ऑडियंस बनाई ऐसे लोगों की जो कि गूगल पे जाके सर्च कर रहे हैं प्रोटीन, जो कि गूगल पे जाके सर्च कर रहे हैं प्रोटीन पाउडर, जो कि गूगल पे जाके सर्च कर रहे हैं बेस्ट प्रोटीन, राइट। लोग ये सर्च कहां कर रहे हैं? गूगल के ऊपर जाकर। तो इनकी सबसे पहले हम एक ऑडियंस बनाएंगे और देन हम इन लोगों को ऐड दिखाएंगे कहां पे? यूट्यूब के ऊपर। तो इन लोगों की ऑडियंस बन गई। अब जैसे ही ये लोग यूट्यूब के ऊपर जाएंगे इन्हें आपकी ऐड दिखेगी। अगेन डिपेंडिंग अपॉन कि आपका बजट कितना है, फ्रीक्वेंसी और इंप्रेशन उस हिसाब से आपके रहेंगे। बट जैसे ही ये लोग गूगल पे सर्च करके जाएंगे यूट्यूब के ऊपर, इन लोगों को आपकी ऐड यूट्यूब के ऊपर नजर आएगी। ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही जानदार स्ट्रेटेजी है। दूसरी स्ट्रेटेजी जो कि आप ट्राई कर सकते हो वो है टारगेटिंग बाय प्लेसमेंट। अब इसमें देखो क्या होता है, आप सपोज करो मैं सप्लीमेंट्स बेचता हूं, तो मैं यूट्यूब के ऊपर videos ढूंढूंगा जो कि किसके बारे में है, प्रोटीन के बारे में, सप्लीमेंट्स के बारे में, बॉडी बिल्डिंग के बारे में, इससे रिलेटेड जो भी videos हैं मैं उनकी एक क्या बनाऊंगा, एक लिस्ट बनाऊंगा, राइट। जो भी videos है प्रोटीन से रिलेटेड, सप्लीमेंट से रिलेटेड, बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड, इन सारी videos की मैं एक लिस्ट बनाऊंगा और देन इन videos के ऊपर मैं अपनी ऐड दिखाऊंगा। कौन सी? इन स्ट्रीम। इन स्ट्रीम एड मतलब जो वीडियो के बीच में आती है, ठीक है, तो strategy number 1, keyword custom search intent based ads. आप वो कीवर्ड्स ढूंढोगे जो आपके यूजर सर्च कर रहे हैं, देन उसकी आप एक ऑडियंस बनाओगे, देन आप उसे एड दिखाओगे यूट्यूब के अंदर। ये हो गया स्ट्रेटेजी नंबर 1। एंड स्ट्रेटेजी नंबर 2, आप वो, वो videos ढूंढोगे जहां पे आपके बिजनेस से रिलेटेड, uh, बातें हो रही हैं जो कि आपका टारगेट यूजर देख सकता है, देन उन videos पे आप इन स्ट्रीम एड दिखाओगे। इन स्ट्रीम एड, एड कौन सी होती है? जो लोग 5 सेकंड्स के बाद स्किप कर सकते हैं। ठीक है, ये तो है दूसरी स्ट्रेटेजी। तीसरी strategy, custom search intent video discovery. मतलब जो हमने स्टेप 1 में ऑडियंस बनाई थी ना, जो कि गूगल पे कुछ कीवर्ड सर्च कर रहे हैं, हम इनको ऐड दिखाएंगे, बट ऐड कौन सी दिखाएंगे इस बार? Video discovery. Video discovery मतलब ये जब अपने यूट्यूब की फीड पे होंगे तो इन्हें मेरी videos एज अ एड, जैसे ये यूट्यूब की फीड है तो यहाँ पे मेरी वीडियो दिखेगी, या अगर ये यूट्यूब पे कोई वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ नीचे मेरी वीडियो सजेशन में आएगी इनको, हम इनको ये ऐड दिखाएंगे। ये हो गया स्टेप 1। स्टेप 2 क्या हो गया? हम जो जो हमारी एड देखेगा उसकी हम बनाएंगे ऑडियंस, जो जो हमारी एड देखेगा उस उसकी हम बनाएंगे ऑडियंस, और देन इस ऑडियंस को हम क्या करेंगे, इन स्ट्रीम एड दिखाएंगे। ठीक है, तो जो जो मेरी वीडियो देखेगा उसकी मैं पहले बनाऊंगा ऑडियंस, देन इस ऑडियंस को मैं दिखाऊंगा इन स्ट्रीम एड। ठीक है, चौथी स्ट्रेटेजी सिमिलर ऑडियंसेस की, जो लोग भी मेरी वीडियो देख रहे हैं यूट्यूब उनकी ऑटोमेटिकली क्या बना देता है, एडवर्ड्स उनकी ऑटोमेटिकली क्या बना देता है, सिमिलर ऑडियंस। मतलब जैसे फेसबुक में लुक अलाइक ऑडियंस होती है ना, वैसे ही यूट्यूब आपके लिए एडवर्ड्स आपके लिए क्या बना देगा, सिमिलर ऑडियंस। तो मैं इस ऑडियंस को सेलेक्ट करके इसको एड दिखाऊंगा। ठीक है, तो ये मेन चार स्ट्रेटेजीज हैं जो कि आप यूज कर सकते हो अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए। पांचवी एक और आप इसमें ऐड कर सकते हो, यहाँ सिमिलर ऑडियंसेस थी व्यूअर्स के लिए, तो ऐसे ही आप सिमिलर ऑडियंसेस बना सकते हो किसके लिए, तो आप सिमिलर ऑडियंसेस बना सकते हो अपने सब्सक्राइबर्स के लिए, है ना। तो जो भी आपके सब्सक्राइबर्स हैं उनकी सिमिलर ऑडियंसेस बनेंगी और आप उनको ऐड दिखाओगे और ट्रैफिक भेजोगे और जैसे भी आपको काम करना है। ठीक है जी, तो ये मेन चार स्ट्रेटेजीज हैं जो कि आपको यूज करनी है। तो अब आपका काम क्या है, आज आपका टास्क क्या है कि आपके बिजनेस से रिलेटेड जितने कीवर्ड्स हैं, सबसे पहले तो आप वो कीवर्ड ढूंढो दूसरा काम, आपके बिजनेस से रिलेटेड जितनी वीडियोस हैं यूट्यूब के ऊपर, उन videos की एक एक्सेल फाइल बनाओ, एक एक्सेल फाइल बनाओ, उसमें जितनी videos हैं उन सारी videos को ढूंढो और उस फाइल के अंदर डालो। तीसरी चीज, ये अभी आप कर नहीं सकते क्योंकि जब आप, अ, एड रन करने लगोगे, जब आपकी वीडियो पब्लिश हो जाएगी तो गूगल अपने आप उसकी ऑडियंस बनाएगा, तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, यहाँ पे आपको सिंपल वही अपना कस्टम सर्च इंटेंट ऑडियंस है जो कि स्टेप नंबर 1 वाली थी। ठीक है, तो ये जो 4-5 स्ट्रेटेजीज हैं इसे यूज करके आप जितनी लीड्स चाहो यूट्यूब के थ्रू इजीली जनरेट कर सकते हो। ठीक है जी, तो आज जो आपको मैंने टास्क दिया है, मेक श्योर कि आप इस टास्क को कर रहे हो और कल के लेसन में हम इन्हीं स्ट्रेटेजीज को फॉलो करते हुए एड बनाएंगे। ठीक है जी, thank you so much for watching this lesson.